डियर स्टूडेंट्स इससे पिछले वीडियो में हमने HP board of school education की जो साइंस की बुक है, उसके पृष्ठ संख्या एक सौ सतासी का उदाहरण दस दशमलव एक लिया था। इस वीडियो में हम उदाहरण दस दशमलव दो की बात करेंगे। आ, वो कुछ इस प्रकार है। उदाहरण प्रश्न है कोई चार दशमलव शून्य सेंटीमीटर साइज़ का बिंब किसी पंद्रह दशमलव शून्य सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल दर्पण से पच्चीस दशमलव शून्य सेंटीमीटर दूरी पर रखा गया है। दर्पण से कितनी दूरी पर किसी पर्दे को रखा जाए कि स्पष्ट प्रतिबिंब प्राप्त हो और साथ में प्रतिबिंब की प्रकृति तथा साइज़ भी ज्ञात कीजिए। तो हमारा जो एक तरीका रहेगा इस प्रश्न को हल करने का, वही सेम रहेगा। हमें सबसे पहले ये फाइंड आउट करने कि हमें क्या क्या दिया गया है। अब क्योंकि हमारे पास एक अवतल दर्पण दिया गया है और अवतल दर्पण में सामने के सामने जो बिंब दिया गया उसका साइज़ दिया गया तो सबसे पहले हम बिंब के साइज़ की बात करेंगे। हमें दिया गया है एच या बिंब का साइज़ जो दिया गया हमें प्लस फोर पॉइंट ज़ीरो सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों? उसी प्रकार हमें u दिया गया है, u है माइनस पच्चीस पॉइंट ज़ीरो सेंटीमीटर और फोकस दूरी हमें दी गई है, फोकस दूरी दैट इज़ स्मॉल एफ़, क्योंकि अवतल दर्पण है तो फोकस दूरी है माइनस फिफ्टीन पॉइंट ज़ीरो सेंटीमीटर। ये तीन चीज़ें हमें दी गई है और हमें ज्ञात क्या करना है? हमें ज्ञात करना है प्रतिबिंब की दूरी जो कि है v। हमें ज्ञात करना है प्रतिबिंब का साइज़ जो कि है h डैश, और हमें इसके अलावा प्रतिबिंब की जो प्रकृति है वो ज्ञात करनी है। यहाँ पर क्योंकि प्रश्न में दिया गया था कि स्क्रीन कहाँ पर रखी जाए, ऑब्वियसली स्क्रीन रखे जाने का मतलब है कि प्रतिबिंब हमें कहाँ पर प्राप्त होगा। इसको हम हल करने के लिए आ, हमें ज्ञात है दर्पण सूत्र क्या है, एक बटा वी जमा एक बटा यू बराबर है एक बटा एफ। ठीक है बच्चों, तो इसमें हमें u भी दिया गया है, f भी दिया गया है, तो पहले हम इस सूत्र को व्यवस्थित कर लेंगे। एक बटा v बराबर है एक बटा f, यहाँ पर एक बटा u है, इसको हम इस तरफ लेके आए, इसको इस तरफ लेके आए हम, तो ये हमारे पास बन जाएगा माइनस, क्योंकि प्लस का साइन है यहाँ पर, इस तरफ़ आके माइनस हो जाएगा एक बटा यू. ठीक है बच्चों, अब इसमें हम इसका मान प्रतिस्थापित करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा एक बटा वी बराबर है एक बटा एफ़ का मान हमारे पास कितना है? एफ़ का मान हमारे पास दिया गया है माइनस पंद्रह पॉइंट शून्य सेंटीमीटर। ठीक है, माइनस, ये जो सूत्र में यहाँ पर माइनस है और u का मान हमें दिया गया है माइनस पच्चीस दशमलव शून्य सेंटीमीटर। इसको हम हल करते हैं, एक बटा वी हो जाएगा एक बटा माइनस पंद्रह दशमलव शून्य सेंटीमीटर, माइनस गुणा माइनस यहाँ पर हो जाएगा प्लस, तो ये हो जाएगा एक बटा पच्चीस दशमलव शून्य सेंटीमीटर। एक बटा वी का मान हमारे पास हो जाएगा। इसको हल करने का तरीका वही है कि हम इसका लघुत्तम समापवर्तक लेंगे। इसका जो एलसीएम है, एलसीएम इसका आ जाएगा 75.0। ये आपने मैथ्स की क्लास में सीखा है तो हम उसकी डिटेल में नहीं जाएँगे। यहाँ पर जैसे कि हमने पहले भी कहा था, एलसीएम को हम हर से भाग करते हैं, जो भागफल आएगा उसको हम अंश से गुणा करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा भागफल माइनस पाँच, क्योंकि माइनस है, भागफल पाँच आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे माइनस पाँच सेंटीमीटर प्लस, यहाँ पर भागफल हमारे पास आ जाएगा तीन, तो हम लिखेंगे तीन दशमलव शून्य सेंटीमीटर। अब ये बात भी आपने गणित में सीखी है कि एक हमारे पास माइनस के चिन्ह वाला अंक है और एक प्लस के चिन्ह वाला अंक है, तो हम इसको किस तरह से हल करते हैं। तो ये हमारे पास आ जाएगा माइनस दो दशमलव शून्य सेंटीमीटर। क्यों? क्योंकि हमारे पास माइनस का अंक बड़ा है, प्लस का अंक छोटा है, तो चिन्ह लगेगा माइनस का। ये आपने सिक्स्थ या सेवन्थ क्लास में सीखा होगा कि इसका अर्थ क्या होता है। और यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा सेवेंटी फाइव पॉइंट ज़ीरो। अब हमें बच्चों वैल्यू ज्ञात करनी है v की, लेकिन हमारे पास वैल्यू आई है एक बटा वी की, तो v का मान क्या हो जाएगा? V का मान हो जाएगा पचहत्तर पॉइंट शून्य बटा minus two point zero centimetre. Centimetre मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ सेंटीमीटर ओवरऑल, तो यह आ जाएगा माइनस सैंतीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर।
तो ये हमारे पास v का मान आ गया। V का मान क्या है हमारे पास? माइनस सैंतीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर। उसी प्रकार हमें h का मान ज्ञात करना है। हमें मालूम है कि आवर्धन या मैग्निफिकेशन जो होता है, वो होता है h डैश बटा h और ये बराबर है माइनस वी बटा यू के। अब बच्चों, इस सूत्र को हम अगर तुलना करें, हमें h दिया गया है, h डैश हमें ज्ञात करना है, h हमें दिया गया है, h का मान कितना है? H का मान हमें दिया गया है plus four point zero centimetre. Minus v v का मान हमें ज्ञात हो गया है, वो है सैंतीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर बटा यू का मान भी हमें दिया गया है, वो है माइनस पच्चीस पॉइंट शून्य सेंटीमीटर। तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया और एच डैश का जो मान आ जाएगा कि सैंतीस दशमलव पाँच को हम पच्चीस से भाग करें, उसको चार से हम गुणा कर लें तो हमारे पास जो हम इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, सैंतीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ये माइनस है यहाँ पर, गुणा प्लस चार दशमलव शून्य सेंटीमीटर बटा पच्चीस दशमलव शून्य सेंटीमीटर। तो एच डैश का मान बच्चों हमारे पास आ जाएगा। इसको यदि आप हल करें तो ये हमारे पास आ जाएगा माइनस छ दशमलव शून्य सेंटीमीटर। ये हमारे पास दूसरा मान आ जाएगा। तो इससे हमें क्या क्या ज्ञात होता है? सबसे पहले देखें कि यहाँ पर जो बिंब का साइज़ दिया है वो है चार सेंटीमीटर और प्रतिबिंब का साइज़ है छह सेंटीमीटर। तो ज़ाहिर सी बात है कि जो प्रतिबिंब है वो आवर्धित होगा, ठीक है, उसका आवर्धन हुआ है। अब क्योंकि यहाँ पर चिन्ह है माइनस का, तो इसका अर्थ है कि प्रतिबिंब उल्टा है, और प्रतिबिंब उल्टा है तो इसका अर्थ है कि प्रतिबिंब वास्तविक है और आ, क्योंकि अवतल दर्पण है तो दर्पण के सामने बना होगा, तो प्रतिबिंब उल्टा है, प्रतिबिंब उल्टा है, आवर्धित है और वास्तविक है।
वास्तविक प्रतिबिंब है, क्योंकि जो प्रतिबिंब बना है वो दर्पण, क्योंकि v है माइनस सैंतीस दशमलव पाँच तो दर्पण के सामने है जिस ओर को वस्तु रखी गई है, क्योंकि वस्तु भी दर्पण के सामने रखी गई है, क्योंकि चिन्ह यहाँ पर है माइनस। तो बच्चों, इस प्रकार हम चिन्ह परिपाटी का उपयोग करके और दर्पण सूत्र का उपयोग करके इस प्रश्न को आसानी से हल कर सकते हैं। तो आप उदाहरण में दिए गए इस प्रकार के अन्य प्रश्नों को भी हल करें। अगले वीडियो में हम एक नए न्यूमेरिकल प्रॉब्लम के साथ फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।